हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं MJ। फ्रेंड्स, आज की वीडियो फरवरी मार्च यानी कि फरवरी एंडिंग से लेके मार्च महीने तक की रोज़ केयर से रिलेटेड वीडियो होगी। अब जैसे कि फ्रेंड्स आप देख रहे हो, मेरे बहुत सारे रोज़ेज़ मैंने कट कर लिए हैं। यहाँ पे भी जैसे कि देखोगे, यहाँ पे भी देखोगे, फ्लावर्स की क्वांटिटी अब पहले से कम हो चुकी है। हमारे जो समर स्नो है, समर स्नो के ऊपर से अभी फ्लावर्स ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुके हैं। कुछ कुछ प्लांट्स के ऊपर मैंने फ्लावर्स रखे हैं, जैसे कि हमारी जो लास्ट वीडियो थी, लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आपको कि जो कुछ प्लांट हमारे जो फ्लावरिंग्स दे रहे हैं, जो फ्लावरिंग बड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनको फ्लावरिंग्स पे आने दीजिए और जो फ्लावर्स हमारे ख़त्म हो चुके हैं वो फ्लावर्स को आप कट कर लीजिए। तो जो भी प्लांट्स मेरे, जो भी प्लांट्स ने मुझे फ्लावरिंग्स देना बंद कर दिया है, वो सारे प्लांट्स को मैंने फ्लावरिंग्स उनकी कट कर दी है। जो भी डैमेज फ्लावर्स वगैरह ख़त्म हुए फ्लावर्स सारे कट कर लिए हैं। तो अब धीरे धीरे करके जो भी फ्लावर्स निकलेंगे उतना मैं ले लूँगा। और जैसे ही फ्रेंड्स मेरे यहाँ टेम्परेचर और ज़्यादा बढ़ जाएगा, मेरे यहाँ टेम्परेचर जब 35 अबव जाना शुरू हो जाएगा, एट प्रेजेंट जो मेरे यहाँ टेम्परेचर है वो अराउंड 32 डिग्रीज 20 डिग्रीज़ के आसपास है। और जैसे ही मुझे लगेगा कि मेरे यहाँ जो टेम्परेचर है वो अराउंड 35 डिग्रीज़ के आसपास जा रहा है, उसके बाद से मैं अपने प्लांट के ऊपर फ्लावरिंग्स लेना बंद कर दूंगा। जी हाँ, देखिए टेम्परेचर के अकॉर्डिंग हमें अपने रोज़ की केयर करनी है। मैं मुझे नहीं पता आपके अभी कौन सा टेम्परेचर चल रहा है, लेकिन इसलिए मैं हर एक वीडियो में जितनी भी मेरी रोज़ की वीडियो आती है, ये सारी रोज़ की वीडियो में मैं एक ही चीज़ आपसे हमेशा शेयर करता रहता हूँ कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा मैटर करता है अगर आप अपने रोज़ेज़ को ग्रो करते हो तो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग आप अपने रोज़ेज़ की केयर करिए। तो जैसे ही फ्रेंड्स मेरे यार 35 डिग्रीज़ के आसपास टेम्परेचर आना शुरू हो जाएगा, उसके बाद मैं अपने रोज़ेज़ के ऊपर पिंचिंग करना शुरू कर लूँगा। पिंचिंग करना यानी कि जो भी फ्लावर बड, क्योंकि हमारे रोज़ की टेंडेंसी है वो फ्लावर्स देना, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर आपके यहाँ 35 से आसपास जाना स्टार्ट हो जाएगा, 35 से ऊपर जाना स्टार्ट हो जाएगा, तो रोज़ के फ्लावर्स बिल्कुल भी ब्यूटीफुल नहीं आएंगे, बहुत छोटी साइज़ के आएंगे और वो फ्लावर्स लेना बेकार है, क्योंकि वो फ्लावर्स आपको कुछ भी ब्यूटी ब्यूटिफिकेशन नहीं देने वाले। ये तो एक पहले नंबर की बात है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वो फ्लावर्स आपके प्लांट की एनर्जी कंज्यूम करेंगे। देखिए जैसे ही टेम्परेचर बढ़ता है, रोज़ कैसे प्रोसेस करता है वो समझने की कोशिश करते हैं। जैसे ही टेम्परेचर आपके यहाँ बढ़ेगा तो सबसे पहले आपका जो प्लांट है वो स्ट्रेस में आना शुरू हो जाएगा। स्ट्रेस में आने की वजह से वो अपनी ग्रोथ पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाएगा। ग्रोथ की जो ग्रोथ रेट होती है आपके रोजेज़ की वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। तो जब कोई भी प्रोसेस कम हो जाता है रोज़ का, हमें उसके ऊपर काम करने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे टाइम पे आपको अपने रोजेज़ के ऊपर फ्लावर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने रोजेज़ के ऊपर ग्रोथ लेने की ज़रूरत है।
तो जैसे ही आपको लगता है आपके जो रोजेज़ है वो फ्लावर बड्स प्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसको पहले पिंच कर लीजिए। पिंच करने के बाद आप अपने प्लांट के अंदर वाटरिंग अच्छी क्वांटिटी में दीजिए, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा, गर्मियाँ बढ़ेगी, प्लांट की वाटर रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगी। अगर आपका जो रोज़ है वो CINDER में है तो दिन में तीन बार वाटरिंग करिए। अगर आपका जो रोज़ है COCOPEAT में है, सुबह एक बार अच्छी तरह पानी दे दीजिए, शाम को आइए चार बजे पाँच बजे के आसपास और तब फिर से एक बार उसको वाटरिंग करिए। रोज़ को बिल्कुल भी डिहाइड्रेट मत रखिएगा ये समर सीज़न में। रोज़ को अगर आप कम पानी दोगे समर सीज़न में तो बाद में वो प्लांट आपका समर सीज़न में सर्वाइव नहीं कर पाएगा, क्योंकि पानी ही एक ऐसी चीज़ है रोज़ के लिए जिसकी वजह से वो अपना टेम्परेचर मेंटेन कर सकेगा। तो रोज़ का टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समर सीज़न में और पानी उसका की पॉइंट है। अगर आप CINDER में ग्रो करते हो प्लांट को तो अगर आपके यहाँ टेम्परेचर 45-50 डिग्रीज़ के आसपास जाता है तो दिन का पाँच से सात लीटर पानी CINDER में जाएगा ही जाएगा। और अगर आप COCOPEAT वगैरह में ग्रो करते हो तो दिन का कम से कम तीन लीटर, चार लीटर या तो पाँच लीटर के आसपास पानी जा सकता है, डिपेंड करता है रोज़ की साइज़ के ऊपर। जी हाँ, अब जैसे कि अगर आप बोलोगे कि ये छोटे छोटे रोजेज़ है, ये छोटे छोटे, ये ऐसे छोटे रोज़ क्या चार से पाँच लीटर पानी लेंगे, COCOPEAT में लगा हुआ है, नहीं लेगा। ये जो प्लांट है ये अराउंड एक से दो लीटर जितना पानी लेगा। लेकिन ये जो बड़ा प्लांट है, बड़े प्लांट को ज़्यादा पानी चाहिए क्योंकि उसकी ब्रांचेज लंबी है, लीव्स की क्वांटिटी ज़्यादा है, तो उसको ज़्यादा पानी चाहिए। तो वो हिसाब से वाटर रिक्वायरमेंट समझिए हर एक प्लांट की और उसके हिसाब से उसको पानी बिल्कुल भी दीजिए। मीडिया को बहुत ज़्यादा ड्राई मत कीजिएगा। मीडिया जितना ज़्यादा ड्राई होगा आपका रोज़ का, उतनी ही आपके रोज़ेस पे पीले पत्ते होंगे, आपके रोज़ेस पे पेस्ट अटैक ज़्यादा होगा, आपका रोज़ बिल्कुल भी अच्छे बड़े लीव्स प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। fertilizer कौन कौन सा देना है, मैं, मैं आपको मार्च महीने में इसकी वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन जो पिछली वीडियो में मैंने जो fertilizer आपको बताया था, जैसे कि मैंने आपको बताया था पाँच चालीस अट्ठाईस ज़ीरो ज़ीरो पचास, ये दो fertilizer अभी भी आप कंटिन्यू रखिए, क्योंकि ये दो fertilizer की वजह से आपके प्लांट के ऊपर रूट सिस्टम भी डेवलप होंगे, आपकी प्लांट की इम्यूनिटी बढ़ेगी, आपके प्लांट के जो स्टेम रहेंगे, जो ये जो स्टेम रहते हैं वो थिक बनेंगे। तो ये चीज़ ज़रूरी है अभी रोज़ के लिए, तो वो fertilizer अभी कंटिन्यू रखिए। मार्च महीने में fertilizer में फिर से थोड़ा सा चेंज आएगा क्योंकि टेम्परेचर में चेंज आएगा, वो हिसाब से मैं अपने प्लांट का fertilizer शेड्यूल चेंज करूंगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपके यहाँ टेम्परेचर अभी भी इकतीस या तो तीस डिग्री से नीचे है तो आपको अपने रोज़ को रिपोर्ट करना है, या तो आप अपने प्लांट का मीडिया चेंज करना चाहते हो तो अभी ये सीज़न में कर सकते हो। इससे ज़्यादा लेट नहीं करना है, ज़्यादा लेट करोगे तो बाद में आपका प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएगा। चांसेस रहते हैं कि अगर गर्म सीज़न में अगर आप अपने पौधे के ऊपर ये रिपोर्टिंग या मीडिया चेंज करने की कोशिश करोगे तब आपके प्लांट को नुकसान हो सकता है।
प्रूनिंग, प्रूनिंग कैसे करनी है? अब जैसे कि फ्रेंड्स, अभी हमारे जो फ्लावरिंग सीज़न ख़त्म हो चुकी है, फ्लावरिंग सीज़न ख़त्म होने पर हम अपने रोज़ के ऊपर प्रूनिंग कर सकते हैं। अब प्रूनिंग कैसे करनी है, बहुत सिंपल चीज़ है, मैं अभी आपको प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ। अब जैसे कि फ्रेंड्स ये जो फ्लावर हमारा ख़त्म हो चुका है, मैंने आपको पहले भी बताया था जो फ्लावर ख़त्म हो चुके हैं वो फ्लावर को हमें कट कर देना है। अब सबसे पहले वो फ्लावर को देखना है कि उसकी स्टेम कहाँ से आ रही है। ये एक हाइब्रिड वेराइटी का रोज़ है, आ, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से इसका जो फ्लावर है वो निकल रहा है और इसकी स्टेम को हम स्टडी करेंगे। ये स्टेम देखिए, यहाँ से वो स्टेम सीधी नीचे जा रही है, यहाँ तक आ रही है, और उसके साथ दूसरी स्टेम है, यहाँ पे दूसरा फ्लावर बड आ रहा है। उसके साथ ये तीसरी स्टेम है, ये तीसरी स्टेम पे कुछ भी एक्टिविटी ज़्यादा नहीं हो रही है। तो करना ये है कि ये तीसरी स्टेम को कट कर दीजिए, क्योंकि इसके ऊपर ज़्यादा कोई एक्टिविटी नहीं आ रही है, तो उसको मैंने हटा दिया। ये जो स्टेम है, ये स्टेम पे फ्लावर बड आ रहा है तो उसको रहने दूंगा। ये जो स्टेम है इसके ऊपर फ्लावर अब ख़त्म हो चुका है, तो इसको एग्जैक्टली कट कहाँ से करना है, इसको एग्जैक्टली कट हम वहाँ से करेंगे जहाँ से स्टेम उसकी सबसे ज़्यादा मोटी हो। अब जैसे कि यहाँ पे जो शुरुआत हो रही है, यहाँ से स्टेम इसकी मोटी है, यहाँ से भी मोटी है, यहाँ से वो पतली हो जा रही है, तो मुझे ऐसी पतली स्टेम को नहीं रखना है, तो मैं सीधा प्लांट को यहाँ से ही कट कर दूंगा। मैंने यहाँ से प्लांट को कट किया था पहले और यहाँ से एक नई फ्लावर की स्टिक निकल चुकी है। देखिए मैंने यहाँ से भी प्लांट को कट किया था, यहाँ से फ्लावर की स्टिक निकल चुकी है। लेकिन ये जो कट रहता है वो सिर्फ फ्लावरिंग्स लेने के लिए रहता है। लेकिन ये जो कट मैंने लगाया है, जहाँ से मोटी स्टेम है, हेल्दी स्टेम है, ये कट यहाँ से एक हेल्दी स्टेम प्रोड्यूस कर सकती है, क्योंकि जहाँ से स्टेम की थिकनेस ज़्यादा होगी वहाँ से अगर आप कट करोगे तो बाद में आपको वहाँ से एक हेल्दी स्टेम ही देखने को मिलेगी। और मैंने एक यहाँ से दूसरी एक ब्रांच आप, अ, कट की थी, क्योंकि वो उसके ऊपर कोई एक्टिविटी नहीं हो रही थी, तो ऐसी नॉन एक्टिव ब्रांच को हमें कट कर देना है। अब जैसे कि जो एक्टिविटी हमें समर सीज़न में यानी कि मार्च महीने से परफॉर्म करनी है वो है पिंचिंग की। जी हाँ, वहाँ पे आपको कोई भी स्टेम की थिकनेस वगैरह नहीं देखनी है। जैसे कि आपको लगता है कि ये जो पतली स्टेम है और इसके ऊपर फ्लावर बड आ रहा है तो उसको पिंच कर लीजिए। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, ये जो फ्लावर बड आ रहा है इसको मैंने बस नीचे से पिंच कर लिया। इससे ये होगा कि प्लांट के ऊपर, अ, पत्ते की क्वांटिटी बढ़ेगी। समर सीज़न में ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि प्लांट के ऊपर मैक्सिमम लीव्स ला के रखना। जितने ज़्यादा लीव्स होंगे आपके प्लांट के ऊपर, आपका प्लांट उतना ही हेल्दी रहेगा समर सीज़न में, क्योंकि लीव्स फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी परफॉर्म करता रहेगा, प्लांट के रूट्स उतने बढ़ते रहेंगे, प्लांट की ग्रोथ उतनी बढ़ती रहेगी। जितनी ज़्यादा फोटोसिंथेसिस एक्टिविटी होगी आपका प्लांट उतना ही अच्छा ग्रो हो पाएगा।
और प्लांट की वाटर रिक्वायरमेंट भी उसके सामने बढ़ेगी, तो पानी भी प्लीज़ उसके सामने प्रोवाइड करते रहिए। लेकिन ये पिंचिंग का प्रोसेस कब करना है? पिंचिंग का प्रोसेस जब आपके यहाँ 35 36 डिग्रीज के आसपास टेम्परेचर आ जाता है तभी आप पिंचिंग करिए। और प्रूनिंग कब करनी है? जैसे कि अभी मैंने बताया, जिस हिसाब से प्रूनिंग करनी है वो प्रूनिंग अभी आप कर सकते हो। और वो प्रूनिंग आपको तभी करनी है जब आपके प्लांट के फ्लावर्स ख़त्म हो चुके हैं। जैसे कि जो मेरे जो रोज़ का प्लांट का फ्लावर ख़त्म हो चुका था तो उसके ऊपर मैंने कैसे प्रूनिंग की थी वो हिसाब से प्रूनिंग करनी है। ऐसा नहीं करना है कि एक साथ सारी ब्रांचेस कट कर ली, ऐसी प्रूनिंग अभी नहीं करनी है। तो ये हिसाब से फ्रेंड्स अभी मार्च महीने, अभी फरवरी एंड में जैसे कि मेरे यहाँ टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो रहा है, तो ये हिसाब से मैं अपने रोज़ की केयर करने वाला हूँ। और अगर आपको किसी भी टाइप का कंफ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप प्लीज़ मुझे Telegram Group में कांटेक्ट कर सकते हो। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग।